आज शुरू करना है आप लोगों का आर्टिकल 14, ठीक है, इक्वलिटी बिफोर law, विधि के समक्ष समता। हेडलाइन आपकी लिखी हुई है, ठीक, और जो अंदर बातें लिखी हुई हैं वहाँ पर कहानी बदल गई, ठीक है। कहानी कैसे बदली, क्या-क्या अंतर्निहित उद्देश्य रहे, ठीक, सिर्फ टाइटल से ही नहीं स्पष्ट हो रहा है। टाइटल से जो स्पष्ट हो रहा है वो बहुत स्पष्ट बात है कि विधि के समक्ष समता का अर्थ है सभी व्यक्ति विधि के समक्ष समान होंगे। अच्छी बात, सभी व्यक्ति विधि के समक्ष समान होंगे, ठीक है, ये बहुत स्पष्ट सी बात है। अभी फिर से इसी बात से शुरू करेंगे, लेकिन, लेकिन अगर हम फंडामेंटल राइट्स को पढ़ रहे हैं, ठीक है, मूल अधिकारों को पढ़ रहे हैं, तो मूल अधिकारों में एक उद्देश्य भी अंतर्निहित है, ठीक है, मूल अधिकारों में एक उद्देश्य भी अंतर्निहित है, ठीक। तो जब हम टाइटल्स पढ़ते हैं, विषय सूची पढ़ते हैं, कंटेंट्स को देखते हैं, ठीक है, तो अनुच्छेद 14 के पहले कुछ बात लिखी हुई है। टाइटल में क्या लिखी हुई है? समता का अधिकार, ठीक, यानी आर्टिकल 14 से अगर पहले आप अपने बेयर एक्ट को देखिए तो लिखा हुआ है समता का अधिकार, ठीक है, यानी कि Right to Equality, ठीक, यानी 14 अभी छोड़ दीजिए, 14 अभी छोड़ दीजिए, ठीक है, क्योंकि प्री mains इंटरव्यू हर एक स्थान पर मोस्ट इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, इसके भाव को समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, ठीक। तो लिखा हुआ है समता का अधिकार, Right to Equality, ठीक है, समता का अधिकार, ठीक, Right to Equality, हमें आपको सभी व्यक्तियों को समान स्थितियों में आने का अधिकार है, समानता का अधिकार है, जिसके लिए, जिसके लिए इस टाइटल के अंतर्गत आर्टिकल नंबर 14(2, ठीक है, अनुच्छेद 14 से लेकर के कहाँ तक, किस धारा तक लिखा हुआ है, 18, ठीक। समता का अधिकार संविधान में जो लिखा हुआ है फंडामेंटल राइट्स के तहत, पार्ट 3 के तहत, वो लिखा हुआ है अनुच्छेद 14 से लेकर के 18 तक। यदि, यदि आप सिर्फ 14 को पढ़ते हैं, या सिर्फ 14 को पढ़ाया जाता है तो सिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा। पहली बात होती है, पहली बात हर एक चीज़ का हर एक स्थान पर अपना अपना क्रम होता है पढ़ने का, उस बात को जानना जरूरी है। ठीक, अनुच्छेद 14 हमें पढ़ना है, बहुत अच्छी बात, 14 ही पढ़ना है, लेकिन 14 से ऊपर जो टाइटल लिखी है वो निरर्थक स्याही नहीं खर्च की गई है कि इंक खर्च कर दी गई, उतना स्पेस खर्च हो गया, पेज खर्च हो गया, वो निरर्थक नहीं लिखा है, उसका भी अपना कुछ वैल्यू है, इसी वजह से लिखा हुआ है। आर्टिकल 14 टू 18 लिखा हुआ है। ठीक है, क्या क्या है क्रमशः अगर देखा जाए, 14 में क्या बात कह रहा है, ठीक है, इक्वलिटी बिफोर law कह रहा है। ठीक है, 15 में क्या कह रहा है, तो यहाँ पर हम हेडलाइंस को जरा अपनी भाषा में बनाएंगे। ठीक है, अपनी भाषा में इसलिए बनाना जरूरी है कि केवल हेडलाइंस लिख देने मात्र से फिर अंदर तो अभी बाद में पढ़ना है, काम नहीं चल पाएगा। ठीक है, किसी प्रोहिबिशन की बात कर रहा है, ठीक है, रोकथाम की बात कर रहा है, प्रतिबंधित किया जा रहा है। ठीक है, और ये स्टेट के अगेंस्ट आपको प्राप्त हैं, स्टेट के अगेंस्ट प्राप्त हैं। ठीक, तो किस बात का प्रोहिबिशन किया जा रहा है, किस बात को रोका जा रहा है, ठीक है, वो रोका जा रहा है भेदभाव का। फाइव, पांच ग्राउंड लिखे हैं जिनके आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। ठीक है, 16 क्या कहता है, यहां भी प्रोहिबिशन है 7 ग्राउंड्स। 16 में 7 आधार लिखे हुए हैं जिनके आधार पर किसी भी बात की भेदभाव नहीं किया जाएगा, और वो क्या है, किस जगह पर, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में। ठीक है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के मामले में 7 आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। ठीक है, 17 क्या कहता है, 17 कहता है एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। ठीक है, यानी कि जो छुआछूत है उसको भी समाप्त किया जाना है, अस्पृश्यता को भी समाप्त किया जाना है, उसकी बात कह रहा है। ठीक है, 18 क्या कहता है, एबोलिशन ऑफ टाइटल्स।
ठीक है, यानी कि जो उपाधियां आदि हैं उसका अंत किया जाना है। ठीक है, अब बात आई कि Right to Equality के लिए, ठीक है, ये आर्टिकल्स दी हुई हैं। ठीक है, आर्टिकल 19 से फ्रीडम शुरू हो जाएगा। तो क्या इनका कोई अर्थ निकलता है जिसके आधार पर पढ़ना शुरू किया जाए? बिल्कुल निकलता है। यदि हम सीधे तौर पर आर्टिकल 40 को पढ़, 14 को पढ़ रहे हैं तो जाहिर सी बात है इसके भाव को आप नहीं समझ पाएंगे, रट सकते हैं, समझ नहीं सकते हैं। समस्या जब तक आपके सामने नहीं आएगी कि किस किस तरीके की समस्या है, अगर वह बात सामने नहीं आएगी तो आंसर आप कहाँ से ढूंढेंगे? सीधे आंसर पढ़ने पर आपको समस्या रहेगी। तो प्रश्नों को तो जान लीजिए, प्रश्न नहीं जान रहे हैं तब तो सब बेकार हो गया। हम कहाँ अनइक्वल थे, ठीक है, हम कहाँ अनइक्वल थे, ठीक, हम टाइटल्स के रूप में अनइक्वल थे, यानी उपाधियां दे करके, उपाधियों के सम्मान दे करके किसी को विशिष्ट दर्जा, विशिष्ट सुविधाएं दे दी जाती थीं, हर किसी को नहीं। अनइक्वलिटी आ गई, टाइटल्स के माध्यम से अनइक्वलिटी आ गई। ठीक, आज प्राचीन काल से यह बात चली आ रही थी, ठीक है, प्राचीन काल से यह बात चली आ रही थी कि टाइटल्स होल्डर को विशेष सुविधाएं दी जाती हैं। आज भी वो उपलब्ध है, लेकिन इस प्रकार उपलब्ध नहीं है कि उसका दुरुपयोग हो। इक्वलिटी लाने के प्रयत्न के रूप में किसी को भी अगर विशेष दर्जा दिया गया है तो विशेष कारणों के साथ है। पहले कारण देखिए, गणतंत्र का होना ना होना, ठीक है, डेमोक्रेसी का होना ना होना, रिपब्लिक होना ना होना, इस बात पर भी निर्भर करता है कि इसकी व्याख्या किस प्रकार की जाए। टाइटल्स पहले भी थी, आज भी हैं। टाइटल्स जो पहले थी उनकी क्या खास बात थी, वो आपको जो प्रतिबंध आगे लगे हैं देश, जात, ब्लड रिलेशन, इन सब के आधार पर दी जाती थी। आज टाइटल्स को अगर मान्यता दी गई है तो एजुकेशन की टाइटल को मान्यता दी गई है, आर्मी की टाइटल्स को मान्यता दी गई है। ठीक है, उपयोग करने के उद्देश्य से मान्यता दी गई है, दुरुपयोग करने के उद्देश्य से नहीं। विशेष दर्जा मिल रहा है तो विशेष गुणों के कारण मिल रहा है, आवश्यकता के अनुसार, न कि बस आप आनुवंशिक तौर पर चले आ रहे हैं तो आपको भी टाइटल दे दी जाएगी। ठीक है, ये अनइक्वलिटी थी। अनटचेबिलिटी की इक्वलिटी थी, अनइक्वलिटी थी। ठीक है, छुआछूत की भेदभाव था, अनइक्वलिटी थी। अब मामला ये आया कि छुआछूत किस आधार पर, ठीक है, मेल फीमेल होने के आधार पर, रेसेस के अकॉर्डिंग, जातियों के अकॉर्डिंग जो है, उपजातियों के अकॉर्डिंग, ठीक, पैदा होने, जन्म स्थान आदि के आधार पर भी जो है अनटचेबिलिटी आती थी, भेदभाव किया जाता था, जो हमारे समाज में इक्वलिटी लाने के रास्ते में सबसे बड़ी बाधा थी।
सबसे बड़ी बाधा थी, उसे समाप्त करने की बात कही गई, उसे रोकने की बात की गई। ठीक है, प्रोहिबिशन किया गया सेवन ग्राउंड्स और फाइव ग्राउंड्स, तो फिफ्टीन के फाइव ग्राउंड्स और सिक्सटीन के जो सेवन ग्राउंड्स हैं, तो five grounds plus two grounds हैं सिक्सटीन में, यानी कि जो पंद्रह की पांच बातें हैं, ठीक है, क्या क्या हैं? Religion, race, caste, sex and place of birth, ठीक, religion, race, caste, sex and place of birth, ठीक है, ये पांच ग्राउंड्स के साथ सिक्सटीन में दो ग्राउंड्स और भी बढ़ाए गए, अनुच्छेद सोलह में दो ग्राउंड्स और भी बढ़ाए गए, ठीक है, और वो क्या बढ़ाए गए, ठीक, <clears throat> रेजिडेंस बढ़ाया गया, ठीक है, रेजिडेंस बढ़ाया गया, जन्म स्थान और निवास स्थान बढ़ाया गया, ठीक है, उद्भव बढ़ाया गया, ठीक, डिसेंट, ठीक है, उद्भव और निवास को भी बढ़ा दिया गया। इन आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। अब मेन मुद्दा आया कि यह क्यों कहना पड़ा कि भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो बात निकल करके आती थी, इसका अर्थ यह है कि इसके आधार पर भेदभाव किया जाता था। हम सदियों से इस बात से पीड़ित थे कि इक्वलिटी आने की जगह इन आधारों से भेदभाव किया जाता था। तो संविधान के निर्माण के पश्चात संविधान निर्माताओं ने उस इतिहास को देखते हुए इन आधारों पर प्रतिबंध लगाया कि इनके आधार पर अब कोई भी नकारात्मक भेदभाव नहीं किया जाएगा। यदि भेदभाव किया जाएगा तो ये फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन होगा, ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन होगा, ठीक है। उसके आधार पर इन भेदभावों को प्रोहिबिट किया गया, प्रतिषिद्ध किया गया। फिर बात आई इक्वलिटी बिफोर लॉ की, कि विधि के समक्ष भी सभी लोग समान होंगे, ठीक है, यानी कि विधि के समक्ष समान होना है तो इसका मतलब यह है कि विधि इन आधारों पर भेदभाव नहीं करेगी। जो भी विधि बनाई जाएगी ऐसी भेदभाव वाली विधियां नहीं होनी चाहिए। अगर कहीं पर भेदभाव हो रहा है तो उसका भी कुछ अर्थ है। अब इसी को समरी में कहा जाए तो जो यह लिखा है right to equality, right to equality, तो इसके लिए कहा जा सकता है दूसरी भाषा में कि समानता का जो अधिकार है जब असमानता फैली हुई है तो सभी को समता की स्थिति में लाना, इक्विटी की स्थिति में लाना, यह इसका उद्देश्य है। ऐसी स्थितियों परिस्थितियों का निर्माण किया जाए कि इन भेदभावों को समाप्त करके लोगों को समान स्थितियों में लाया जाए और तभी रियल रूल ऑफ law लागू हो सकता है, अदरवाइज रूल ऑफ law की परिकल्पना बहुत दूर रहेगी। यानी कि एक सिस्टम बनाते हुए सारी चीज़ों को अरेंज करते हुए लिखा गया कि अगर आपको समता का अधिकार सुनिश्चित कराना है, ठीक है, अगर आपको सुमिता, समता का अधिकार, इक्वलिटी के अधिकार को सुनिश्चित कराना है जो कि हर एक व्यक्ति को प्राप्त है, ठीक, यानी कि संविधान अगर संरक्षित कर रहा है समानता को, ठीक है, हर एक व्यक्ति को समानता का अधिकार नेचुरली प्राप्त है, संविधान उसे संरक्षित कर रहा है, तो ऐसे भेदभावों को, ऐसे किन्हीं भी चीजों को समाप्त करना पड़ेगा जो इस समता के अधिकार में बाधक हैं, ठीक है, यानी कि समता के अधिकार के बाधक चीजों को जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं, जो ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर रही हैं, बाधा उत्पन्न कर रही हैं, ब्रेक लगा रही हैं हमारे राइट्स में, उन सारी बातों को समाप्त करने के उद्देश्य से क्रमशः आर्टिकल 14 टू 18 बातें लिखी हुई हैं, बातें लिखी हुई हैं। और कुछ बातें इसके साथ और भी लिखी हुई हैं फंडामेंटल राइट्स में, यानी कि अगर हम समता के अधिकार को समझ रहे हैं तो स्वतंत्रता के अधिकार को छोड़कर नहीं चल सकते हैं, आर्टिकल 19 को नहीं छोड़कर चल सकते हैं, आर्टिकल 21 को विशेष तौर पर छोड़कर नहीं चल सकते हैं, ठीक है। जो तमाम अनुच्छेदों की रचना फंडामेंटल राइट्स में की गई है सभी एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे अधिकारों की उन्नति में सहायक हैं। कई केस ला आपको मिलते हैं जिसमें लिखा होता है अनुच्छेद 14, 19 और 21 के तहत इस बात को शून्य घोषित किया गया, फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन हो रहा था। तो आखिर 14, 19, 21 इन तीनों आर्टिकल्स की चर्चा बार-बार क्यों हो रही है? कोई भी सामान्य विधि का प्रश्न अगर चर्चा में आता है तो इन तीनों पर चर्चाएं होती हैं, क्योंकि ये एक दूसरे के पूरक हैं। अनुच्छेद 21, आर्टिकल 21 क्या कहता है? लिवलीहुड के बारे में बात करता है। तो जब तक हम समान स्थितियों में नहीं आएंगे तो कौन सा लिवलीहुड, कैसे मानसिक वैचारिक हमारी स्वतंत्रता रहेगी? तभी होगी जब सबको समता का अधिकार प्राप्त होगा, ठीक है। स्वतंत्रता समता की पूरक है, समता स्वतंत्रता की पूरक है, इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। यानी कि समता लाने का प्रयास है, ये जो समता का अधिकार दिया गया है ये सभी व्यक्तियों को, ठीक है, सभी व्यक्तियों को समता में लाने के लिए लिखा हुआ है। ठीक है, समता का अधिकार का मतलब ये निकल करके आता है कि सभी व्यक्तियों को समता की स्थिति में लाया जाए, ऐसा प्रयास किया जाना चाहिए। राज्य द्वारा निर्मित विधियों से इस प्रकार संरक्षित किया जा सके कि नेचुरली जो समान स्थितियाँ हैं सभी की, वो मेंटेन रह सके, उसका उल्लंघन ना होने पाए। इसके लिए लिखा गया Right to Equality. कोई समस्या? बहुत सीधी सी बात है। तमाम हमारे आपके क्वेश्चन इस प्रकार से आ रहे हैं कि यदि आप इनको मेंटेन करके नहीं चल रहे हैं, ठीक है, जो रीजन एसर्शन के क्वेश्चन होते हैं, सिर्फ अनुच्छेद 14 या Right to Equality पढ़ना उद्देश्य नहीं है, इनको पढ़ने के साथ साथ क्वेश्चंस भी हमारे उद्देश्य हैं। ये तो पढ़ने के लिए पूरी जिंदगी पड़ी हुई है, लेकिन प्रश्नों से भटकना नहीं है। तो प्रश्नों में आजकल जो रीजन एसर्शन के क्वेश्चन आ रहे हैं वो किसी बेयर एक्ट में या पुस्तकों में सीधे तौर पर कलेक्शन करके नहीं दिया हुआ है कि आप पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, याद कर लेंगे और जा करके आंसर दे देंगे। अचानक नए नए प्रश्न आ रहे हैं, कैसे मैनेज होगा? जब भाव समझ रहे हैं, कोई भी शब्द लिखे हैं, कोई भी बातें लिखी हुई हैं, उसके पीछे क्या निहितार्थ हैं, यदि उन बातों को, क्या चीज़ उसमें वेस्टेड है, उन बातों को यदि आप समझ रहे हैं, आपको कहीं से समस्या नहीं होगी। लेकिन सीधे अनुच्छेद 14 पढ़ लिए, विधियों का समान संरक्षण पढ़ लिए, विधियों का के समक्ष समता पढ़ लिए, तो इससे काम अब नहीं चलना है। ठीक, अगर, अगर हम आर्टिकल 14 की बात करें तो आर्टिकल 14 की चर्चा हो रही थी, हो रही थी, बहुत अच्छे अच्छे जो है उस पर सारी बातें आई, सब चीजें आई। आखिर ऐसा क्या आया, क्या आया ईपी रोयप्पा के बाद में 1974 में कि ये कहा गया कि इसको समता के अधिकार को, समता को, इक्विटी को एक नया आयाम दिया गया, मॉडिफाइड सिस्टम में लाया गया। मतलब ये हुआ कि देश काल स्थिति परिस्थितियों के अनुसार नए सिरे से व्याख्या करके बहुत स्पष्ट एक नींव बनाई गई ईपी रोयप्पा के बाद में कि भारत की जुडिशियल सिस्टम में, भारतीय सरकमटांसेज में समता के अधिकार का इंटरप्रिटेशन किस प्रकार किया जाए ताकि टारगेट जो हमारा है इक्वलिटी लाने का, ठीक है, नेचुरली तो इक्वलिटी है, लेकिन फिर भी तमाम तरीके के भेदभाव जो दिख रहे हैं उनमें इक्वलिटी लाने का, उसे पूरा करने के लिए एक नई नींव डाली गई, फाउंडेशन क्रिएट की गई ईपी रोयप्पा के बाद में। मेनका गांधी में भी उसको मान्यता दी गई और क्रमशः मान्यता देते हुए आज तक का सारा सफर चल रहा है। ठीक, तो वो क्या बात, ईपी रोयप्पा बस ऐसे ही आ गया? यही आर्टिकल्स तो 1951 में भी लिखी हुई थी, यही आर्टिकल्स सेम टू सेम 1974 में भी लिखी हैं, यही आर्टिकल्स आज की डेट में भी लिखी हुई हैं। तो मतलब यह है परिस्थितियों के अनुसार भावों की व्याख्या होती है, लेकिन मूल भाव अगर आप नहीं जान रहे हैं, इसका मर्म नहीं जान रहे हैं, तो आप व्याख्या करने में कभी सक्षम नहीं होंगे। और यही कारण है कि जो नए-नए प्रश्न आपके आ रहे हैं वो मूल भावों के नए-नए एक्सप्लेने-, एक्सप्लेनेशन हैं, नए-नए तरीकों से कहा जा रहा है। बात समझ रहे हैं आंसर सही होगा, नहीं समझ रहे हैं आंसर गलत होगा। तो इन बातों पर भी आप ध्यान रखिएगा कि उद्देश्य क्या है, पढ़ने का क्रम क्या है। तो Right to Equality को जब आप देखेंगे 14 टू 18, तब जब यह चीज़ समझ लेंगे तब 14, 15, 16, 17, 18 क्रमशः जब पढ़ेंगे आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, कुछ भी अनक्लियर नहीं रहेगा और किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछा जाए गलती नहीं होगी। लेकिन सीधे 14 से शुरू किए, 14 इंडिविजुअल पढ़ लिए, 15 इंडिविजुअल पढ़ लिए, 16 इंडिविजुअल पढ़ लिए, तो मतलब क्या है, एक ही टाइटल में सभी को लिखने का कोई मतलब फिर नहीं निकलेगा। तो एक ही टाइटल है Right to Equality और आर्टिकल्स हैं 14 टू 18, इस बात को आप ध्यान रखे रहिएगा, ठीक है, क्लियर। अनुच्छेद 14 फिर बात करता है, दो पार्ट में बात करता है, क्या क्या। इसका पहला पार्ट है इक्वलिटी बिफोर law और दूसरा पार्ट है, ठीक है, इक्वलिटी बिफोर law, law याद रखिएगा, ठीक। दूसरा पार्ट है equal protection of the laws, equal protection of the laws. यहां पर लिखा है vidhi और यहां पर लिखा हुआ है विधियां। ये बहुत बड़ा हिंट था, ठीक है, equality before law, equal protection of the laws, ये एक बहुत बड़ा हिंट था। तो उस हिंट के आधार पर ही, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तमाम व्याख्याएं दी हैं जब भी समता का अधिकार चैलेंज होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप दोनों के ऐसे शब्दों में डिफरेंशिएट नहीं कर पा रहे हैं तो सारी समस्या बनी रह जाएगी, सॉल्यूशन नहीं निकल करके आएगा। हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में कहते हैं विधि के समक्ष समता, विधि के समक्ष समता, ठीक है। इक्वलिटी बिफोर law का अर्थ है विधि के समक्ष समता, और equal protection of laws का अर्थ है विधियों का समान संरक्षण, विधियों का समान संरक्षण, ठीक है, विधि के समक्ष समता होगी, विधियों का समान संरक्षण होगा। अब होगा भी नहीं लिखा है, ठीक, लैंग्वेज बहुत स्टैंडर्ड है, लैंग्वेज बहुत स्टैंडर्ड है, ठीक है। क्या है, अब एक छोटी सी बात यहाँ पर कि विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण किसे प्राप्त होगा, तो उसके लिए लिखा हुआ है एनी पर्सन, ठीक है, कोई भी व्यक्ति हो, सिर्फ सिटीजन को नहीं, कोई भी व्यक्ति हो, सभी को यह प्रोटेक्शन प्राप्त है, इक्वलिटी प्राप्त है। और साथ ही साथ लिखा हुआ है कि <clears throat> the state shall not deny, the state shall not deny, ठीक, इसके लिए लिखा गया। और इसके लिए क्या लिखा गया है, with in the Indian territory, ठीक है, दोनों मिला के भी पढ़ा जाता है, अलग करके भी पढ़ा जाता है, ठीक है। तो एक महत्वपूर्ण बात क्या आई, the state shall not deny, ठीक है, राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा, वंचित नहीं कर सकता है। शैल not deny लिखा है, शैल शब्द यूज किया गया है, कोई if but नहीं लगाया गया है, ठीक है, शैल शब्द यूज किया गया है। और साथ ही within the territory of India, दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर की बात कही गई है, ठीक। ये तो बेयर एक्ट की बात हुई, बहुत सीधी सीधी है कि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी व्यक्ति हो, राज्य, ठीक है, वंचित नहीं करेगा। किससे वंचित नहीं करेगा? विधि के समक्ष समता का जो थ्योरी है इससे वंचित नहीं करेगा, विधियों के समान संरक्षण के लिए जो थ्योरी है उससे वंचित नहीं करेगा, ठीक है। अगर वंचित करेगा तो Right to Equality के अगेंस्ट कार्य होगा। बहुत सीधी बात लिखी गई, यानी कि जो अंतर्निहित है समता और दूसरी तरीके से देखा जाए तो लक्ष्य भी है समता, उसके अगेंस्ट हो जाएगा अगर राज्य यहाँ पर कुछ भी बात डिनाई करता है, किसी को भी वंचित रखता है, ठीक। अब दोनों थ्योरीज अलग-अलग दिशा में क्यों लिखी गई, इसका भी कारण है, इसका भी कारण है। तो जो ये पहली थ्योरी है ये ब्रिटेन की है, ब्रिटिश थ्योरी है, ब्रिटिश थ्योरी प्रोफेसर डाइसी की रूल ऑफ लॉ थी, उससे रिलेटेड थ्योरी है, डिटेल अभी पढ़ेंगे। और ये जो थ्योरी है ये यूएसए से रिलेटेड है, संयुक्त राज्य अमेरिका से रिलेटेड है। ठीक, अगर, अगर थोड़ा सा, जैसे व्यवहारिक चर्चा भी होनी चाहिए अपने समझ के लिए, अगर थोड़ा सा देखा जाए तो ब्रिटेन की स्थिति और यूएसए की स्थिति में भी बेसिक डिफरेंस है। ठीक है, यूएसए में आपने शुरुआत में ही जब आप परिसंघीयता पढ़ रहे थे, फेडरलिज्म पढ़ रहे थे, उसी दौरान एक आंसर ले लिया था कि ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिकाज है, यानी कि कई राज्यों की सहमत से बना हुआ एक नया कंट्री है। बट ब्रिटेन में ऐसी बात नहीं है कि सहमत की बात रही हो कि सहमत से इसका निर्माण हुआ है। ठीक, तो ब्रिटेन में जो डेवलपमेंट हुआ, ठीक है, ब्रिटेन में जो डेवलपमेंट हुआ उस डेवलपमेंट का योगदान रहा the rule of law. ठीक है, ब्रिटेन का भौगोलिक क्षेत्रफल भी सीमित है, बहुत बड़ा नहीं है। ठीक है, और वहां पर तमाम सरकमटांसेज अगर देखी जाए, छोटा देश है तो लगभग समान पाई जाती हैं, लगभग समान पाई जाती हैं। बट यूएसए को देखा जाए, इसका जो जाग्राफिकल एरिया है यह भी बहुत ज़्यादा है, बड़ा है, और साथ ही साथ अनेक स्थानों पर अनेक जाग्राफिकल डिफरेंसेस भी पाए जा रहे हैं, मरुस्थल भी पाए जा रहे हैं, नदियां भी पाई जा रही हैं, वर्षा क्षेत्र भी पाए जा रहे हैं, नॉन रेनी जो है एरियाज भी पाए जा रहे हैं, बर्फ भी जम रही है, पिघल रही है, यानी कि गर्मी से लेकर जाड़ा तक की, रेगिस्तान से लेकर के जल भराव तक की समस्त स्थितियां प्राप्त हो रही हैं। ईस्टर्न रीजन में अलग परिस्थितियां हैं, वेस्टर्न रीजन में अलग परिस्थितियां हैं, मिड में अलग परिस्थितियां हैं, बट ब्रिटेन में ऐसा नहीं था। देखिए, शुरुआत में आप लोगों को बताए थे, ये तो पॉलिटी की बात हो गई, लेकिन रियलिटी ये होती है कि पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, कल्चर हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमी हो, हमारा रहन सहन हो, हमारा पहनावा ओढ़ावा हो, हमारी सुख सुविधाएं हो, सब कुछ जाग्राफिकल सर्कमटांसेस के अकॉर्डिंग ही डेवलप हुआ है, चाहे वो लॉ भी हो। अगर विधियों की भी बात की जाए तो आप अनेक देशों में अनेक स्थानों पर जाइए, भिन्न भिन्न जाग्राफिकल सर्कमटांसेज में भिन्न भिन्न लॉज भी पाए जाते हैं। कारण आवश्यकता के अनुसार डेवलपमेंट का होना। तो यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिकाज हैं, सारी भौगोलिक परिस्थितियां भिन्न हैं, यानी सरकमटांसेज में डिफरेंशिएट करके law को लागू किए बिना इक्वलिटी नहीं आ सकती है। यहां पर सरकमटांसेज लगभग कमोबेश सेम टू सेम है, तो यहां पर हम the rule of law की बात कर सकते हैं कि सभी व्यक्ति विधि के समक्ष समान होंगे। ठीक है, तो ये जो डेवलप हुआ इसकी फिर नए सिरे से लगातार व्याख्या होती रही। आज ये बहुत क्वांटिटेटिव इसकी व्याख्या हो चुकी है, क्वालिटी के रूप में व्याख्या हो चुकी है। भारतीय परिस्थिति में भी इसकी व्याख्या हुई है, अमेरिकन परिस्थिति में भी इसकी व्याख्या हुई है, ब्रिटिश परिस्थिति में भी इसकी व्याख्या हुई है। यानी कि जाग्राफिकल सरकमटांसेस से निकल करके आज इस ग्लोबलाइजेशन के दौर में जो सरकमटांसेस बनी है वहां तक व्याख्या हुई है। ठीक है, यानी कि ये बस शब्द ही नहीं रह गए हैं, व्याख्या होते होते एक्सटेंड होता चला गया है। वहीं पर जो इसका उद्देश्य था, ठीक है, आधार बनाया गया जाग्राफिकल सरकमटांसेज, अदर सरकमटांसेस के आधार पर कि विधियों का समान संरक्षण हो अलग-अलग परिस्थितियों के लिए। तो अभी जब क्लासिफिकेशन आएगा आंसर यहीं से निकलेगा कि क्लासिफिकेशन की बात निकल करके कहां से आई और क्यों आई, आंसर यहीं पर मिल जाएगा। अगर हम सिर्फ रूल ऑफ law में रहते तो क्लासिफिकेशन ना कर पाते। आज रूल ऑफ law कहता है कि कोई किसी भी पदाभिमान में हो सबको इक्वल ट्रीटमेंट दिया जाएगा, सभी लोग विधि के समक्ष समान होंगे। लेकिन वहीं पर equal protection of law कहता है कि अगर भिन्न भिन्न परिस्थितियों में लोग रह रहे हैं तो उसकी आवश्यकता अनुसार एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन करते हुए उनके लिए भिन्न भिन्न विधियां बनाई जा सकती हैं। और यह equal protection of laws develop करके क्लासिफिकेशन की थ्योरी को भी डेवलप किया कि कैसे रीजनेबल रिक्वायरमेंट्स होती हैं जिसके आधार पर हम अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग विधियां भी अगर बनाते हैं तो वो ना तो रूल ऑफ law को डिनाई करेगा, ना इक्वलिटी, Right to Equality को डिनाई करेगा, बल्कि उसे और मजबूत बनाएगा। ठीक है, तो इसकी व्याख्या क्लासिफिकेशन तक जाएगी, वर्गीकरण तक जाएगी, और इसकी व्याख्या यही मेन है। ठीक है, स्पेसीज में मेन स्पेसीज यही है, the rule of law, उसी की सब स्पीसीज में आता है equal protection of laws. ठीक है, यानी कि विधि की व्यवस्था को, विधि के शासन को बनाए रखने के लिए आवश्यकता अनुसार, ठीक है, रीजनेबल क्लासिफिकेशन करके अगर विधियां बनाई जा रही हैं तो वो विधि के शासन की ही उन्नति करता है, इसी को प्रमोट करता है, ना कि लोगों के बीच भेदभाव बढ़ाता है। ठीक है, ईपी रोएप्पा को डिटेल में पढ़िए, मेनका गांधी को डिटेल में पढ़िए, तो ये समता का नया आयाम आया है, तो उसमें एक शब्द जोड़ा गया है, equal protection of laws में एक शब्द बहुत स्पष्ट जोड़ा क्या गया है, व्याख्या की गई है, नेचुरल जस्टिस की व्याख्या की गई है। ठीक है, अब नेचुरल जस्टिस क्या है, नेचुरल जस्टिस क्या है, प्राकृतिक जो नियम है, प्रकृति का न्याय क्या है, तो प्रकृति भी तो उसी तरीके से क्लासिफिकेशन की है कि समुद्र के किनारे रहने वालों की आवश्यकताएं किस प्रकार पूर्ण होंगी, जो है मरुस्थलों में रहने वाले लोगों की आवश्यकताएं किस प्रकार पूर्ण होंगी, पहाड़ों में रहने वाले लोगों की आवश्यकताएं किस प्रकार पूर्ण होंगी, ठीक है। अलग अलग सर्कमस्टांसेज नेचर ने ही तो बनाए और उसी के हिसाब से वो जस्टिस भी करती है। तो नेचुरल जस्टिस को अगर यहाँ ला रहे हैं तो उसने अगर रीजनेबल क्लासिफिकेशन किया है तो लॉज में भी हम रीजनेबल क्लासिफिकेशन करके रूल ऑफ लॉ को प्रमोट कर सकते हैं। इसीलिए इसे मेन स्पीसीज कहा जाता है और इसको उसकी एक सब स्पीसीज के रूप में, सब स्पीसीज के रूप में डिफाइन किया गया है, ठीक है। जाति है एक, एक उपजाति है उसी की, और दोनों प्रमोट कर रहे हैं Right to Equality को। तो ये बेसिक बात छिपी हुई थी अनुच्छेद 14 में, आर्टिकल 14 में, जिसके आधार पर नए सिरे से नई नई व्याख्याएं हुई, आज भी व्याख्याएं हो रही हैं, और हमारा जुडिशियल सिस्टम हमारे इस Right to Equality को, फंडामेंटल राइट को दिन ब दिन प्रमोट करता जा रहा है। यह कुछ बेसिक बातें थी, सामान्य जानकारी थी। आर्टिकल 14 में अब पढ़ेंगे फैक्ट्स के अकॉर्डिंग और उनका एक्सप्लेनेशन करते हुए, लेकिन न्यू क्या थी वो मैंने आप लोगों को बता दी। अब इतनी बात अगर आपके दिमाग में रहती है तो किसी भी प्रकार का क्वेश्चन, फैक्ट्स को सीधे लिखना छोड़ दिया जाए कि किस बात में क्या कहा गया है या इस टाइप का, तो आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। लेकिन अगर इनके वैल्यूज को नहीं समझ रहे हैं तो फिर समस्या रहेगी, ठीक है, क्लियर है।